दोस्तों, KADrecipes में आपका स्वागत है। आज मैं bharva kareleki sabji बनाऊंगी और इसके साथ मैं ये भी बताऊंगी कि करेले में से कड़वापन कैसे निकालेंगे आप लोग। तो आप मेरा वीडियो लास्ट तक देखें और मैं इसको जो इसकी भरने के लिए स्टफिंग बनाऊंगी वो भी बहुत ही बढ़िया बनाऊंगी, तो लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखें। तो इस तरह से मैंने करेले को छील लिया है। अब हम बीच में से कट लगा देंगे करेले को और फिर हम इसके अंदर जो बीज रहते हैं और ये पार्ट रहता है इसके अंदर से, तो वो हम निकाल लेंगे। चम्मच के हिस-, पीछे वाले हिस्से से हम इसका सारा भाग इस तरह से निकाल लेंगे, क्योंकि हमें bharva kareleki sabji बनानी है। इसके लिए हमें इसके अंदर मसाला मसाला डालेंगे, तो ये निकालना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरह से हम चम्मच के पीछे वाले हिस्से से इजीली निकाल सकेंगे। और हम ये करेले मेरे बड़े साइज़ के हैं, तो इसमें छोटे साइज़ के चाहिए तो आप इसको बीच में से कट कर लो। आपके पास छोटे वाले हैं तो बहुत ही बढ़िया है। तो मैंने इस तरह से कटिंग कर ली है इसकी। अब मैंने बोला था कि करेले में से कड़वापन निकालेंगे, तो मैं इसको गर्म पानी में बॉईल कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाल के नमक डाल के हम, हम यहाँ पे गर्म कर लेंगे, जिससे कि क्या इसकी 80% कड़वापन निकल जाएगा। और बाकी का मैं आपको बाद में दिखाती हूँ 20% कड़वापन कैसे निकालेंगे हम इस सब्जी में से। तो इस तरह से आपको इसको पका लेना है ऊपर की परत। अब मैं यहाँ पे मूंगफली ले रही हूँ स्टफिंग बनाने के लिए, और ये 2 चम्मच मूंगफली ले ली है, 2 चम्मच नमकीन ले लिया है। इसको हम पीस देंगे मिक्सी में, दरदरा रखना है, बारीक नहीं पीसना है आपको। अब मैं इसके अंदर 2 बड़े चम्मच तेल डाल दूंगी और 1 चम्मच अजवाइन डाल देंगे और इसको हम साइड में रख लेंगे। और यहाँ पे मैंने आधी कटोरी बेसन ले लिया है, तो बेसन ले लेना है आपको यहाँ पे। और बेसन हमें कच्चा यूज़ नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। हमें बेसन को भी यहाँ पे 2-3 मिनट के लिए भून लेना है, जिससे इसके अंदर से अच्छे से खुशबू निकल के आए। तब तक आपको भून लेना है और इसका रंग भी थोड़ा चेंज होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू चलाती रहूँगी, क्योंकि बेसन में क्या होता है कि वो नीचे चिपक जाता, जल जाता है, इसीलिए आपको यहाँ पे कंटिन्यू इसको चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है इसको। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, ये अच्छे से भून चुका है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में निकालने के बाद आपको इसको फैला लेना है, क्योंकि इसकी कुकिंग प्रोसेस चलती रहती है। तो यहाँ से फैलाने से और ठंडा कर लेने से उसकी कुकिंग प्रोसेस यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। और आपको तुरंत ही किसी बर्तन में निकाल लेना है, नहीं तो ये जल जाएगा, उसी में रखोगे, भले ही आपने गैस ऑफ़ कर लिया है। अब करेले भी हमारे पक चुके हैं यहाँ पे तो मैं इस तरह से छन्नी वाला बर्तन ले लूँगी और इसमें निकाल दूँगी और ऊपर मैंने इसके ऊपर ठंडा ठंडा पानी डाला है, जिससे कि क्या इसकी कुकिंग प्रोसेस यहाँ पे ही रुक जाए, ज़्यादा नहीं कुक हो। अब मैं यहाँ पे एक प्याज ले रही हूँ और लहसुन और हरी मिर्च ले ली है। आप यहाँ पे अदरक भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे लहसुन और वही लिया है। अब एक कढ़ाई के अंदर मैं ऑयल डालूँगी। यहाँ पे मैंने आधी चम्मच जितना ऑयल ले लिया है, एक चम्मच जीरा डाल देंगे। और यहाँ पे मैं हरी मिर्च और लहसुन को भून लूँगी और प्याज डाल देंगे। आप यहाँ पे प्याज लहसुन नहीं खा, खाते हो तो यहाँ पे स्किप कर सकते हो प्याज लहसुन को। अब मैं यहाँ पे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी। और यहाँ पे मैं आधी चम्मच नमक डाल दूँगी, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने करेले में भी डाला है। अब मैं यहाँ पे आधी चम्मच गरम मसाला डाल दूँगी। और जो हमने ठंडा किया था बेसन, इसके अंदर हम वो मूंगफली और नमकीन हमने पीस लिया था वो डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने जो ये प्याज का बना के रखा था वो भी हमारा ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद ही मिक्स करें, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। ये सारी चीज़ें एकदम अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब मैंने बोला था 20 परसेंट मैं इसको अभी निकालूँगी कड़वापन, तो इसके लिए मैं यहाँ पे चीनी का यूज़ कर रही हूँ एक चम्मच। आप चीनी नहीं खाते यहाँ तो एक चम्मच गुड़ का पाउडर डाल सकते हो या गुड़ भी डाल सकते हो यहाँ पे। मार्केट में गुड़ का पाउडर भी मिलता है, वो भी ले सकते हो आप, और गुड़ भी चलता है। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है, हम करेले के अंदर भर लेंगे। तो ये हमारा बनके तैयार है। अब हम इसका तड़का लगाएंगे। इसका तड़का भी बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से हमें, वैसे तो ये पका पका है, जैसे कि हमने इसको भी स्टीम किया है, करेले को हमें 80 परसेंट पकाया है, बाकी का 20 परसेंट हम कढ़ाई के अंदर पकाएंगे करेले को। यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद हम करेले को यहाँ पे रख देंगे। आपको संभाल के रखना है क्योंकि इसके अंदर हमने स्टफिंग डाली है, वो निकल ना जाए।
अब यहाँ पे जैसे जैसे हो रहा है वैसे वैसे आपको इसको उल्टा पुल्टा करके यहाँ से पका लेना है। इस तरह से सारी जगहों पर इस, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने के लिए, क्योंकि हमने आगे भी पकाया है करेले को। अब यहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहो, जिससे कि क्या होगा कि करेले आपके जले नहीं नीचे। अब मेरा जो मसाला बचा था वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी, जिसको हमने करेले के अंदर भर लिया था। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, इस तरह से ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। जो लोग करेले नहीं खाते उनको ज़रूर शेयर कीजिए ये वीडियो। वो मांग मांग कर खाएँगे, इतना स्वादिष्ट और लाजवाब बनता है ये। हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। अब हम सर्व कर लेंगे सब्ज़ी को। तो ये सब्ज़ी हमारी पराठे के साथ, रोटी के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। चावल के साथ भी आप खा सकते हो इसको, इतनी लाजवाब और टेस्टी बनती है। ये सब्ज़ी डायबिटीज़ वाले लोगों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, जिनका वेट ज़्यादा है, वेट कम करना चाहते हैं, वो भी खा सकते हैं ये सब्ज़ी को। और आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।